और इसी बीच आपको कानपूर से खबर बता देते हैं पैसे देने से मना करने पर गुन्दो ने चापड से हमला किया पुलिस ने दो व्यक्तियों को हिरासित में लिया है चापड से हमला कर युवक को किया गया था लहू लुहान पैसे देने से मना करने पर गुंडों ने चापड से किया हमला पुलिस ने दो व्यक्तियों को हिरासित में लिया है किद्वाई नगर थाना शेतर के देट राहे की एगटना बताई जा रही है जहां पर एक युवक पर चौपट से किया गया हमला 20 सड़क पर युवक पर चौपट से गुंडों ने किया हमला चौपट से हमला कर युवक को किया गया लहू लुहान पैसे देने से मना करने पार गुंडों ने चापट से हमला किया पुलिस से दो व्यक्तियों को हिरास्त में लिया है कि द्वाई नगर के दीब चराय के घटना बताई जा रही है जहां पर गुंडों ने किया चापट से हमला और इसी खबर पर जादा जुहांकारी के लिए हमारे सबादाता मदूर बोहन फोल नाइं पर जोचिके है मदूर क्या आखुब जुहांकारी इस पूरी घटना को लेकर पूरा मामला यहां पर एक तो पीडित यूबास है उसने आरोब लगाया है जानकारी मिल पाई है पुलिस को यूबास को यूबास को पुलिस को फिरासत में लिया है जानकारी मिल पाई है पुलिस को यूबास को पुलिस पूरी घटना के लिए जी बदूर बदूर शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए और बता दे आपको की कानपूर में एक यूबास पर गुंडों ने चापट से हामला कर दिया फिलाल अगुंडों से कुंडों को हिरासत में लिया गया हमसे पूस्टाच की जा रही है और यह घटना के द्वाइन अगर्थाना शेत्र के दीप चुराहे की बताए जा रही है हुआ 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 है